टिकैत साहब आप फंस गए, आप पंजाब पे नहीं बोल पा रहे, आप पंजाब पे नहीं बोल पा रहे।
हर फ़सल के रेट दुगने होंगे। तो करें ना ये भी प्रचार करें, हम भी करेंगे, दिक्कत कहाँ है? मैं ये कह रहा हूँ कि वहाँ पे कोई गलत होगा तो वहाँ पे भी बोल लेंगे,
होगा अब क्या होगा सर? कानून है वहाँ पर कि अगर कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं किया तो किसान जेल जाएगा।
हम किसी के हम हमदर्द नहीं है। और जेल चले जाएगा, जब जेल जाएगा जब बोल लेंगे।
<laughs> तो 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 ये कानून जो तीन कानून है इनको भी आने दीजिए।
इस तरह के कानून होंगे, हटेंगे वे। अपने घोषणा पत्र में उनको लेकर आना पड़ेगा इस कानून को।
जब राकेश टिकैत जी ये तीन कानून आने दीजिए, जब जमीन छिन जाएगी तब आप बोल दीजिएगा।
हम ये कह रहे हैं ना कि कानून होंगे तो हटेंगे ना। <clears throat> ज़मीन तो छिन रही है, ज़मीन तो आप जैसे प्रवक्ताओं की ज़रूरत ही नहीं है, सरकार के इतने बड़े वे।
कहाँ छिन रही है? अभी तो कानून आया ही नहीं, अभी तो कानून आया ही नहीं।
अच्छा, आप मध्य मध्य प्रदेश में जो मंडी जो बोर्ड था, मंडी बोर्ड में उन्होंने प्रस्ताव दे दिए कि जो कम आमदनी की मंडियाँ हैं उनकी जमीन बेच के उनकी आमदनी बढ़ाई जाएगी। तो मंडी बिकने का आ गया ना, मंडी कैसे खत्म होगी? मंडी इसी तरह से खत्म होगी ना कि उनकी जो जमीन है उस जमीन को बेचेंगे।
बिक गई मंडी, मंडी बिक गई सर। कहां कहां बिक गई है मंडी बता दीजिए।
अब
देश में कितनी मंडियाँ बंद हो गई?
आगे प्रस्ताव, आगे प्रस्ताव, आगे
अरे वहाँ कानून पर आप बोलेंगे नहीं, यहां प्रस्ताव पर बोल रहे हैं।
मंडी बहुत बंद होगी और प्रस्ताव आ गया अब मध्य पर।
लोग कहेंगे आप आप कांग्रेस की तरफ मिले हुए हैं, किसान की तरफ नहीं है आप।
अरे ना ना, हम हम नहीं किस नहीं रहे हैं, ये तो एक प्रोपगंडा जो आपका चल रहा है ना सबका, उसको देश जानता है।
मैं तो फैक्ट रख रहा हूं राकेश टिकैत जी, फैक्ट रख रहा हूं, आपको पंजाब का बताया।
हमारे जो भाव का सवाल था उस पर आप तो है जी, अरे फैक्ट रख रहे हो तो
अच्छा मुझे एक बात और बताइए, मुझे एक बात और बताइए, मैं उत्तर प्रदेश का बोलता हूं, चलिए आप पंजाब पे तो नहीं बोल पाए, मैं उत्तर प्रदेश, आप पंजाब पर नहीं बोल पाए कि कांग्रेस को वोट मत दो, चलिए ठीक है।
दो बुझे, एक नहीं दो बुझो, हाँ दो बुझो। नहीं नहीं, मैं सब जगह बोलता हूँ।
अरे बोलिए ना टीवी पे, अभी बोलिए कि कांग्रेस को पंजाब में, पंजाब में कांग्रेस को वोट मत दो।
अरे क्यों गलत जानकारी देते हो जनता को भाई? नहीं नहीं, क्यों गलत जानकारी देते हो? हमने ये कहा है कि जो सरकारें गलत काम करेगी हम बोल देंगे उनके खिलाफ, आंदोलन रहेगा उनके खिलाफ, बोल देंगे हम।
अच्छा ठीक है। अच्छा अब मेरा सवाल सुनिए, पंजाब में सर, पंजाब आप, आप तो किसानों के नेता हैं राकेश टिकैत जी, आप किसानों के नेता हैं, आप चाहते हैं कि किसान के अकाउंट में डायरेक्ट पैसा जाए।
यही तो लाठियाँ चला रहे थे ना भाई, यहाँ पे भी पंजाब में भी लाठी चलाई तो हम उसके पक्षधर हैं।
पंजाब की सरकार ये होने नहीं दे रही थी, लिस्ट बनाकर दे नहीं रही थी, तो ये किसानों के खिलाफ हुआ ना?
हाँ। हाँ,
नहीं हुआ?
हमारे डाका, अरे हमारे उसमें तो यहाँ कह रहे हैं ना, हम यहाँ भेज दो गन्ने का पैसा सीधा हमारे अकाउंट में।
आप पंजाब पे क्यों नहीं बोल पाते राकेश टिकैत जी?
भेज दो ना। ये सब घुमा फिरा के मंडियाँ, मंडी कैसे बंद होगी?
पंजाब का बोलता हूं, आप, आप यहां आ जाते हैं यूपी में।
अरे हम ये कह रहे हैं कि मंडियाँ कैसे बर्बाद होगी उसकी प्लान बनाई जा रही है।
वो कहाँ खरीद करेगा, कौन खरीद करेगा? चलो पंजाब में मुझे खरीद बताओ कि कैसे खरीद करके और सरकार उसको कैसे सीधा खरीदेगी, वो बता दो। फार्मूला कौन सा है आप पे?
नहीं नहीं, मैं मैं तो अभी कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ किसान के अकाउंट में चौरासी हजार चौरासी हजार तीन सौ उनहत्तर रुपया डायरेक्ट गया है किसानों के अकाउंट में।
किसान के अकाउंट में वो कैसे भेज रही, कौन सा उन्होंने? आप आप बताओ ना भाई, आप बहुत ज्ञानी आदमी हो।
ऐसी सरकार को क्यों वोट नहीं पड़ना चाहिए जो पैसा दे रही है, आप कह रहे हैं?
वो कहाँ, मैं ये कह रहा हूं कि वो कैसे खरीद कर रहे हैं, वहां पे खरीद का फार्मूला क्या होगा वो बता दो कि कैसे खरीद होगी।